Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग आईपीओ का रिव्यू करने वाले हैं, जिसका नाम है टैगा इंडस्ट्री। जी हाँ, एक दिसंबर से ये आईपीओ स्टार्ट होने वाला है। तो मैं सिंप्लीफाइड आपको पांच रीजन बताऊंगा इन्वेस्ट करने के और पांच रीजन बताऊंगा क्यों नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं कि आपको इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए। देखिए, टैगा इंडस्ट्री एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर और डिस्ट्रीब्यूटर है, स्पेशली क्रिटिकल और रिकरिंग कंज्यूमेबल प्रोडक्ट्स के लिए, जो कि माइनिंग्स वगैरह में काम आते हैं और बल्क सॉलिड इंडस्ट्री में काम आते हैं। अगर इस कंपनी की मैं बात करूं तो ग्लोबली सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पॉलीमर बेस्ड मिल लाइनर्स का। अगर गाइस मैं रेवेन्यू की बात करूं तो पिछले तीन साल में यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है, इवन लास्ट तीन मंथ में भी यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है। छह सौ तिरालीस करोड़ से सीधा आठ सौ छप्पन करोड़ का यहाँ पे जंप है। अगर गाइस मैं इंटरेस्ट और डेट फाइनेंस की बात करूं, मतलब कितना लोन लेके कितना पैसा लगा के आप बिजनेस करते हैं, तो ये भी यहाँ पे इनका रिड्यूस हो चुका है। दो हज़ार उन्नीस में ये तेईस पॉइंट छह करोड़ था और अब जाके ये सत्रह पॉइंट दो करोड़ हो चुका है। प्लस गाइस इनके अगर मैं प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं तो ईयर बाय ईयर इनके प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ते जा रहे हैं, जहां पे तीन साल पहले बत्तीस पॉइंट छह करोड़ था इनका प्रॉफिट, जो कि सिर्फ पांच परसेंट था सेल की वैल्यू का। वहीं पे अभी राइट now ये हो चुका है one thirty six point four crore, जो कि पंद्रह पॉइंट नाइन परसेंट है रेवेन्यू का पार्ट का। अब गाइस बात करते हैं कौन से ऐसे रीजन है जो आपको इन्वेस्ट करने के लिए यहाँ पे मना करते हैं। पहली चीज तो ये कि ये ओएफएस सेल है, मतलब बेसिकली यहाँ पे कंपनी को सिर्फ लिस्टिंग गेन होगा, यहाँ पे कंपनी को कोई भी पैसा नहीं मिलेगा, जो भी शेयर होल्डर है वो यहाँ पे कमाएंगे। सेकंड, ये लास्ट थ्री ईयर की जो इनकी एटी फाइव परसेंट रेवेन्यू है वो सारी की सारी फॉरेन कंट्री से आ रही है। तो मतलब फॉरेन कंट्री के अंदर इनकी जो भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, अगर वहां पे कोई भी लोचा होता है, लफड़ा होता है, तो उसका टोटल रिस्क इस कंपनी के ऊपर पड़ने वाला है। इसके अलावा अगर ये कंपनी अपनी जो सेल्स और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है उसको बढ़ाने के अंदर यहाँ पे अगर फेल हो जाती है तो ऑब्वियसली बात है इनकी रेवेन्यू जहाँ की इंडिया से आती है या फॉरेन से आती है, दोनों के ऊपर यहाँ पे इंपैक्ट पड़ेगा। इसके अलावा गाइस इनका जो रॉ मटेरियल आता है उसके लिए इन्होंने थर्ड पार्टी की, की लॉजिस्टिक सर्विसेज और सपोर्ट सर्विस का इस्तेमाल करते हैं, और इसके ऊपर अगर कोई भी मान लीजिए डिस्टर्ब होता है तो ये पूरा का पूरा इंपैक्ट कंपनी के ऊपर पड़ेगा। इसके साथ में गाइस इनके जो की सप्लायर है जो इनको रॉ मटेरियल प्रोवाइड करते हैं उनके साथ भी कोई भी ना लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। तो अगर कल को वो मान लीजिए अपनी प्राइसिंग वगैरह बढ़ा देते हैं या कुछ भी लोचा लफड़ा होता है तो उसके रिगार्डिंग भी इस कंपनी के ऊपर यहाँ पे इफेक्ट पड़ेगा। इसके अलावा गाइस इनके जो प्रमोटर्स और डायरेक्टर्स है उनके ऊपर कुछ केसेस भी चल रहे हैं, तो उसका जो भी आउटकम आएगा उसके ऊपर भी यहाँ पे कंपनी का इफेक्ट पड़ेगा। सो गाइस अगर मैं लिस्टिंग की बात करूं तो एक दिसंबर से तीन दिसंबर तक यहाँ पे बिडिंग इनकी चलने वाली है। अगर मैं gmp की बात करूं, ग्रे मार्केट प्रीमियम, तो राइट now अभी थ्री नाइंटी फाइव बता रहा है top share brokers dot com के अकॉर्डिंग, और आईपीओ वॉच के अकॉर्डिंग भी यही उतना ही बता रहा है थ्री टेन के अराउंड। मतलब आप कह सकते हैं तीन सौ से चार सौ रुपए का यहाँ पे आप राइट now आपको gmp मिल रहा है। तो देखिएगा इस लॉन्ग टर्म के लिए भी ये ठीक ठाक कंपनी है, और अगर आप सिर्फ लिस्टिंग गेम कमाना चाहते हैं तो आपको थर्ड डे का वेट करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्या है प्लस gmp भी क्या चल रहा है, क्योंकि क्योंकि अभी जो मार्केट है वो डे बाय डे यहाँ पे फॉलो हो रहा है। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.